Welcome my dear friends, आज की इस वीडियो से हम लोग समझेंगे generator differential protection कैसे काम करता है। पहले के ज़माने में एक एक प्रोटेक्शन के लिए एक एक टाइप का रिले यूज होता था, तब इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिले का दौर था। टाइम के साथ साथ टेक्नोलॉजी बहुत इंप्रूव किया। आजकल हम लोग मोबाइल के थ्रू क्या कुछ नहीं कर सकते हैं। उससे कॉल तो पहले होता ही था, उसके बाद वीडियो कॉल आया। हो सकता है तुम लोग ये वीडियो मोबाइल में ही देख रहे हो। जो भी हो, मेरा कहने का मतलब है एक ही generator protection रिले के थ्रू हम लोग सारा प्रोटेक्शन दे सकते हैं। सारे प्रोटेक्शन के लिए अलग अलग टाइप का लॉजिक होता है जो इस रिले में कंटिन्यूअसली रन होते रहता है। जिस रिले के थ्रू हम लोग stator earth fault, rotor earth fault protection दे रहे हैं, उसी के थ्रू generator differential protection भी काम करेगा। तो चलो समझ लेते हैं ये प्रोटेक्शन कैसे काम करता है। जितना सारा प्रोटेक्शन लॉजिक है ना, सबसे भोला भाला लॉजिक है ये differential protection लॉजिक। इसका लॉजिक या फंडा बहुत ही सिंपल है, जितना तुमको दिए उतना मुझे वापस मिलना चाहिए। मान लो ये एक पानी का पाइप है जिसमें जितना इनफ्लो होगा उतना आउटफ्लो होना चाहिए। जितना पानी अंदर गया उतना पानी बाहर निकल गया, मतलब कहीं से पानी लीक नहीं कर रहा है। ये कंडीशन लेके जनरेटर डिफरेंशियल रिले को कुछ शिकायत नहीं है। अब मान लो कहीं पे लीक हो गया तो इनफ्लो और आउटफ्लो इक्वल नहीं रहेगा। ऐसे हालात पे generator differential relay class A protection relay को तुरंत शिकायत करेगा, देखो तुम्हारे सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम हो गया है, तुम एक्शन लो। बाकी काम generator protection class A relay संभाल लेगा। सो याद रखो, differential protection का लॉजिक है इन इक्वल्स टू आउट। अब देखते हैं जनरेटर के अंदर generator differential protection कैसे कनेक्टेड रहता है, मतलब रिले के साथ इंटरफेसिंग किस तरीके से रहता है। जनरेटर के अंदर होता है थ्री फेज वाइंडिंग और यही तीनों फेज को हम लोगों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना है, डैमेज होने से बचाना है। जैसे इस केस में हम लोग दोनों साइड फ्लो देख रहे थे, जिससे पता चल जा रहा था इस पाइप में कहीं पे कुछ प्रॉब्लम हुआ है कि नहीं। सिमिलरली अगर हम लोगों को ये तीनों फेज को प्रोटेक्ट करना है तो तीनों फेज के अक्रॉस हम लोगों को करंट फ्लो देखना पड़ेगा। इसके लिए तुम क्या करोगे, अगर हम लोग 210 या 200 मेगावाट वाला जनरेटर का बात करें तो 9000 से 10,000 एम्प्स करंट फ्लो कर सकता है। उतना करंट अगर रिले में दोगे तो रिले तो जल गया। इतना ज़्यादा करंट को रिले मॉनिटर नहीं कर सकता है। इसके लिए हम लोग करंट ट्रांसफार्मर लगाएंगे। अब ये करंट ट्रांसफार्मर इस रिले को बताएगा कौन सा फेज में कितना करंट फ्लो कर रहा है। तो अब देखो इस रिले के पास तीनों फेज का दोनों साइड में कितना करंट फ्लो रहा है ये इंफॉर्मेशन आ चुका है। अब हम लोग और थोड़ा गहराई से समझेंगे generator differential protection कैसे काम करता है। इसके लिए तीनों फेज को कंसिडर करने का तो कोई जरूरत नहीं, एक फेज को हम लोग समझेंगे, बाकी फेज भी सिमिलर वे में काम करेगा। तीनों फेज में एक साथ क्या चल रहा है अगर समझने का कोशिश करोगे तो दिमाग का दही हो जाएगा। हर फैमिली में देखोगे एक एक मेंबर का अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है।
सिमिलरली इस प्रोटेक्शन फैमिली में हर एक प्रोटेक्शन लॉजिक का अलग अलग डिफाइंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। differential protection के कंधे पे जिम्मेदारी है जनरेटर इस रीजन के अंदर अगर कुछ इंटरनल फॉल्ट हो उसी को डिटेक्ट करना है और उसके अकॉर्डिंग एक्शन लेना है। अगर एक्सटर्नल कुछ फॉल्ट हो, मतलब इस वाइंडिंग के बाहर दोनों साइड में, तो वो भाड़ में जाए। एक्सटर्नल फॉल्ट लेके differential protection को कोई हेडेक नहीं है। सो सिंपली इंटरनल फॉल्ट ही इस generator differential protection logic का मेन Purpose है। अब इस भाई साहब को कैसे पता चलेगा यहाँ पे कुछ इंटरनल फॉल्ट हुआ है, तो अंदर कुछ फॉल्ट हुआ है कि नहीं, डिटेक्ट करने के लिए एक ओवर करंट रिले को इस तरीके से कनेक्ट किया जाता है। अब इस तरीके से कनेक्ट करने से इंटरनल फॉल्ट हुआ है कि नहीं ये कैसे पता चल रहा है, देखो। अब नॉर्मली जनरेटर के थ्रू एक लोड कनेक्ट रहता है, जनरेटर पे लोड कनेक्ट होगा तो जनरेटर से करंट फ्लो करेगा। इस दोनों एंड पे तुम सीटी लगा रखे हो तो जितना करंट प्राइमरी में फ्लो करेगा उसका अकॉर्डिंगली सेकेंडरी में भी एक करंट इंड्यूस्ड होगा और इस सेकेंडरी इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन एग्जैक्टली ऑपोजिट होगा जो प्राइमरी करंट होगा, क्योंकि लेंज लॉ से हम लोगों को तो पता ही है जिस कारण ये प्रोड्यूस्ड हुआ उसी को ये अपोज करेगा। तो अब ध्यान से देखो ये ऑपरेटिंग कॉइल के थ्रू कितना करंट फ्लो कर रहा है। ये हो गया I1 वाला करंट और ये हो गया I2 current. सो इस ओवर करंट रिले के थ्रू या ऑपरेटिंग कॉइल के थ्रू कितना करंट फ्लो करेगा, that will be I1 minus I2, वही हो गया I differential. सो ये जो I differential है इसी को भेजा जाता है इस जनरेटर डिफरेंशियल रिले में, और जनरेटर डिफरेंशियल रिले देखता है इसके अंदर कुछ फॉल्ट हुआ है कि नहीं। अगर फॉल्ट हुआ तो तुरंत शिकायत जाता है जनरेटर लॉकआउट रिले के पास, और generator lockout relay circuit breaker को ट्रिप कमांड देके जनरेटर को फर्दर डैमेज होने से बचाता है। अब चलो समझा जाए इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिफरेंशियल रिले कैसे भाप लेता है जनरेटर के अंदर कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं। मान लो ये एक 200 मेगावाट वाला जनरेटर है जिसके लिए सीटी रेशियो है 10,000/5। इसका मतलब अगर जनरेटर के थ्रू 10,000 करंट फ्लो कर रहा है तो सीटी सेकेंडरी में 5 एम्प्स फ्लो करेगा। पहले कंसीडर करते हैं जब जनरेटर के अंदर फॉल्ट नहीं है, उस कंडीशन पे क्या होगा। अगर 10,000 करंट लोड में फ्लो कर रहा है तो दोनों साइड में 5 एम्प्स 5 एम्प्स फ्लो करेगा, 5 amps minus 5 amps that will be 0 amps। और मेरा यहाँ पे सेटिंग कितना है 0.5 एम्प्स, सो उससे तो कम ही है। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है उसके थ्रू कितना करंट फ्लो कर रहा है, I differential, I differential जो मिला 0 एम्प्स। तो यहाँ पे इस प्लांजर को नीचे की तरफ अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। इस स्प्रिंग का स्ट्रेंथन इस हिसाब से डिजाइन किया हुआ है कि 0.5 एम्प्स अगर इस कॉइल के थ्रू फ्लो करे तो ये प्लांजर को ये नीचे की तरफ खींचेगा और यहाँ पे जाके ट्रिप कॉन्टैक्ट को मेक कर देगा।
सो इस तरीके से जब जनरेटर के अंदर इस रीजन में कुछ फॉल्ट नहीं है तब तक यहाँ से ट्रिप कमांड नहीं जाएगा। अब अचानक एक दिन क्या हुआ, जनरेटर के अंदर एक फॉल्ट हो गया। अब फॉल्ट होते ही क्या होगा, ये 10,000 वाला जो करंट फ्लो कर रहा था वो तो फ्लो कर ही रहा है, लेकिन सबसे ज़्यादा करंट फ्लो करेगा इस फॉल्टी पाथ में। इससे हुआ क्या, इस साइड में तो करंट 10,000 ही फ्लो करेगा, लेकिन यहाँ पे 10,000 प्लस ये फॉल्ट करंट, तो इससे I2 का वैल्यू I1 से बहुत कम हो जाएगा। और इस जनरेटर डिफरेंशियल रिले को हम लोग तो पहले से ही बता के रखे हैं, अगर जनरेटर डिफरेंशियल करंट 0.5 एम से ज़्यादा हो तो ये ट्रिप कमांड दे देना। सो I differential current 0.5 M से ज़्यादा हो गया और इस प्लंजर को नीचे की तरफ खींच लिया, जिससे ये देखो कॉन्टैक्ट मेक हो गया। इस ट्रिप कॉन्टैक्ट के through generator lockout relay class A operate हुआ और उसी से जनरेटर सर्किट ब्रेकर ओपन होने से जनरेटर ग्रिड से डिस्कनेक्ट हो गया। सो इस तरीके से जनरेटर डिफरेंशियल रिले को पता चल जाता है सिस्टम के अंदर में कुछ फॉल्ट हुआ है कि नहीं। अचानक एक दिन जनरेटर से बाहर एक फॉल्ट होता है। इस सिचुएशन में जनरेटर डिफरेंशियल रिले को ऑपरेट नहीं करना चाहिए था, लेकिन इस कंडीशन पे भी जनरेटर डिफरेंशियल रिले एक्ट कर गया। हम लोग पहले क्या बात किए थे, generator differential protection का सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी है इंटरनल फॉल्ट को ही प्रोटेक्ट करना। आउटसाइड में कुछ फॉल्ट हो तुमको देखने का जरूरत नहीं है, ये हम लोग बोल के रखे थे। लेकिन डिफरेंशियल रिले बाहर का फॉल्ट के लिए भी एक्ट कर गया। एक्चुअली कैसे एक्ट किया, एक्ट तो नहीं करना चाहिए था, क्योंकि इस कंडीशन पे देखो दोनों सीटी का प्राइमरी में सेम करंट फ्लो करेगा। अगर सेम करंट फ्लो करता है सेकेंडरी में भी सेम करंट फ्लो करेगा, तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा। सो डिफरेंशियल करंट तो 0.5 एम से ज़्यादा होना नहीं चाहिए था। इसके पीछे रीज़न है, दो सीटी जो यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं हम लोग ना, ये दोनों कभी भी एग्जैक्टली सेम नहीं हो सकता। ये तीनों प्रॉब्लम के चलते दोनों सीटी का जो सेकेंडरी करंट का रिफ्लेक्शन है सेम एग्जैक्टली नहीं हो सकता है। जब सिस्टम में कोई फॉल्ट नहीं है तब ये प्रॉब्लम उतना प्रोमिनेंट नहीं रहता है, जो सीटी मिसमैच वाला प्रॉब्लम मैं बोल रहा हूँ। सिस्टम में थ्रू फॉल्ट के दौरान बहुत ज़्यादा करंट फ्लो करता है। कंसिडर करते हैं 70 किलो एम्स अगर फॉल्ट करंट फ्लो करे, उस केस में क्या होता है हम लोग थोड़ा देखते हैं। मान लो जब कोई फॉल्ट नहीं है सिस्टम में, तब 2% अगर ये दोनों सीटी में मिसमैच हो तो इस ऑपरेटिंग कॉइल के थ्रू कितना करंट फ्लो करेगा, 10,000 को हम लोग सीटी रेशियो से मल्टीप्लाई किए, उसका 2% ले लिए 0.1 एम्स। तो देखो ये जो डिफरेंशियल सेटिंग है उससे कम ही है। तो नॉर्मल केस में जब फॉल्ट नहीं है तब ये डिफरेंशियल रिले एक्ट नहीं करेगा, लेकिन ये थ्रू फॉल्ट के केस में क्या हो रहा है, ये सीटी रेशियो को हम लोग फॉल्ट करंट से मल्टीप्लाई किए, उसका 2% लिए 0.7 एम्स, जो 0.5 एम्स से ज़्यादा हो गया। यही रीज़न था जिसके कारण इस थ्रू फॉल्ट के दौरान भी डिफरेंशियल रिले एक्ट कर गया था।
लेकिन हम लोग इस differential protection से चाहते हैं सिर्फ इंटरनल फॉल्ट में ही ये दखल अंदाजी करे, अगर बाहर कुछ फॉल्ट हो उस केस में इसको कुछ एक्शन नहीं लेना है। इस एक्सटर्नल फॉल्ट्स के लिए हम लोग अलग रिले लगा रखे हैं और उसका लॉजिक थोड़ा डिफरेंट होता है। differential protection logic अगर उस टाइप का फॉल्ट को जज करने जाएगा तो गलती कर बैठेगा। हो सकता है एक्सटर्नल फॉल्ट बहुत टेम्पोररी नेचर का है, तब भी डिफरेंशियल रिले एक्ट कर जाए। इसलिए हम लोगों को ऐसा कुछ करना पड़ेगा, जनरेटर डिफरेंशियल रिले सिर्फ इंटरनल फॉल्ट के लिए ही ऑपरेट करे, बाहर का फॉल्ट के लिए नहीं। यहाँ पे प्रॉब्लम है, सिटी मैन्युफैक्चरर ऑलरेडी बोल दिया है ये मिसमैच थोड़ा मोड़ा 2% 3% रहेगा, इसमें वो लोग कुछ नहीं कर सकता। सो प्रोटेक्शन इंजीनियर अपना अलग टाइप का दिमाग लगाया। ये दोनों सिटी पे मिसमैच होने के कारण प्रॉब्लम आ रहा है जब फॉल्ट हो रहा है। देखो, जब सिस्टम में प्रॉब्लम नहीं है, नो फॉल्ट कंडीशन पे ये डिफरेंशियल सेटिंग एकदम करेक्ट है। जब थ्रू फॉल्ट हो तब ऐसा कुछ अरेंजमेंट होना चाहिए जिससे ये डिफरेंशियल सेटिंग बढ़ जाए। लेकिन इस बेचारे रिले को क्या पता कब सिस्टम में फॉल्ट हो रहा है कब नहीं हो रहा है। यही पे आता है रिस्ट्रेनिंग कॉयल का कॉन्सेप्ट। एक तो ऑपरेटिंग कॉयल था ही, उसके ऊपर एक नया कॉयल भी आने वाला है। तो अब ये रिले क्या करने वाला है, जैसे जैसे यहाँ पे करंट बढ़ेगा, सीटी के थ्रू करंट बढ़ेगा, तो ये डिफरेंशियल सेटिंग को ऊपर की तरफ लेके जाएगा। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो सीटी करंट 10,000 MC है जो नॉर्मल करंट है, तो उसके लिए 0.5 MC setting रहेगा। लेकिन जैसे ही फॉल्ट होगा तो ये current setting, differential current setting बढ़ते बढ़ते 0.7 से ऊपर चला जाएगा। नाउ इस रिले के साथ और धोखाधड़ी नहीं चलेगा। अगर एक्सटर्नल फॉल्ट होता है उसमें डिफरेंशियल करंट बढ़ेगा, लेकिन वो सेटिंग ऑलरेडी उससे भी ऊपर लेके चला गया है। सो एक्सटर्नल फॉल्ट के लिए डिफरेंशियल रिले एक्ट नहीं करेगा। सो सिंपल भाषा में कहा जाए, जैसे जैसे इस सीटी के थ्रू करंट फ्लो बढ़ेगा, डिफरेंशियल करंट का सेटिंग बढ़ना चाहिए। इसके लिए डिजाइनर क्या किया और एक कॉयल यहाँ पे लगा दिया। तो इस रिले के अंदर दो कॉयल है अब, एक हो गया ऑपरेटिंग कॉयल, दूसरा है रिस्ट्रेनिंग कॉयल। इस कॉयल का Purpose है जब थ्रू फॉल्ट हो तब इस रिले को संयम में रखे। इस ऑपरेटिंग कॉयल में हम लोग करंट दे रहे हैं I differential, that is I1 minus I2, और इस रिस्ट्रेनिंग कॉयल में हम लोग करंट देंगे I1 plus I2 by 2, मतलब ये दोनों करंट का एवरेज। अब देखो क्या इंटरेस्टिंग खेल चल रहा है। जब बाहर एक्सटर्नल फॉल्ट हुआ उस केस में डिफरेंशियल करंट तो बहुत ही कम होगा, लेकिन ये रिस्ट्रेनिंग करंट का वैल्यू बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि इसमें दोनों को हम लोग ऐड कर रहे हैं, यहाँ पे दोनों को डिफरेंस कर रहे थे। सो इस डिफरेंशियल कॉयल में कम करंट फ्लो करेगा और रिस्ट्रेनिंग कॉयल में ज़्यादा करंट फ्लो करेगा, जिससे इस प्लांजर को ऊपर की तरफ ये रिस्ट्रेनिंग कॉयल खींच लेगा।
And differential relay trip command नहीं इशू करेगा। लेकिन अगर कुछ इंटरनल फॉल्ट हो तो उस केस में फॉल्ट करंट का वैल्यू ये बाहर वाला जो करंट है उससे बहुत ज़्यादा हाई होता है। सो ये डिफरेंशियल करंट का वैल्यू इंटरनल फॉल्ट के केस में इस रिस्ट्रेनिंग करंट से बहुत ज़्यादा होगा। तब ऑपरेटिंग कॉइल ज़्यादा फोर्स लगाएगा और इस प्लांजर को अपने तरफ खींच लेगा, जिससे डिफरेंशियल रिले ट्रिप कर जाएगा। बस यही है बायस डिफरेंशियल और परसेंटेज differential protection का कॉन्सेप्ट। सीटी करंट जैसे जैसे बढ़ेगा आई डिफरेंशियल का सेटिंग भी बढ़ेगा। नाउ ये रिस्ट्रेनिंग करंट और डिफरेंशियल करंट को अब अगर हम लोग प्लॉट करते हैं, ये जो ग्रीन वाला जोन है ये है सेफ जोन। अगर इस रिले के थ्रू जो करंट फ्लो कर रहा है उसको हम लोग प्लॉट करें और वो पॉइंट इस जोन के अंदर रहे, तब तक generator differential relay trip command नहीं देगा। इस रीजन के अंदर जितना मर्जी इधर उधर टहल लो, जनरेटर डिफरेंशियल रिले को कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर गलती से भी इस हरा जोन से ये पॉइंट निकल गया, तब डिफरेंशियल रिले को लगेगा कि इंटरनली कुछ प्रॉब्लम है, अब मेरा जिम्मेदारी है जनरेटर को सेफ रखना और जनरेटर को ट्रिप करवा देगा। नाउ ये जो ग्रीन जोन है इसको तुम अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। अगर इस लाइन का स्लोप तुमको चेंज करना है तो रिस्ट्रेनिंग कॉइल का नंबर्स ऑफ टर्न्स चेंज करके तुम चेंज कर सकते हो। अगर स्लोप नीचे की तरफ लाना है तो ला सकते हो, ऊपर भी ले जाना है तो ले जा सकते हो नंबर्स ऑफ टर्न्स को चेंज करके। सो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले का स्टोरी समझ लिए। अब थोड़ा समझा जाए न्यूमेरिकल रिले किस तरीके से काम करता है। वर्किंग प्रिंसिपल सेम ही है। न्यूमेरिकल रिले के थ्रू generator differential protection का लॉजिक और भी सिंपल है। इस डिफरेंशियल रिले का कहना है मुझे स्ट्रेट फॉरवर्ड बात पसंद है। ये सब स्प्रिंग ऑपरेटिंग कॉइल के थ्रू इस प्लांजर को खींचना, इधर रिस्ट्रेनिंग कॉइल अपनी तरफ खींचेगा, इतना कुछ झमेला झंझट हम मैं नहीं कर सकता हूँ। मेरे अंदर तुम कार्ब फिट कर दो, जिस हिसाब से बात बोलोगे उस हिसाब से मैं काम कर दूंगा। बस इसी कार्ब को इसके अंदर फिट कर देना है। सो ये कार्ब फिट कैसे होगा, इसके लिए चार सेटिंग का जरूरत है, IS1 K1, IS2 K2। अब ये सब एक्चुअली क्या है देखो, IS1 है जो 0.5 amps जो डिफरेंशियल करंट का सेटिंग था ना वही है, और उसके बाद ये जो लाइन का स्लोप है 20%, ये है slope K1। Now external fault में ये रिले ऑपरेट ना कर जाए इसके लिए एक सर्टेन रिस्ट्रेनिंग करंट के बाद इसका स्लोप बढ़ाया जाता है। जैसे ही रिस्ट्रेनिंग करंट का वैल्यू 5.5 एम्प से ज़्यादा हो जाएगा तब इस स्लोप का वैल्यू 70% हो जाता है 20% से, सो that बाहर का फॉल्ट में ये रिले ऑपरेट ना कर जाए। बस इतना काम तुमको करना है, बाकी ये रिले देख लेगा।
जब तक ये ग्रीन रीजन में बॉल रहेगा तब तक ये सेफ खेलेगा, कोई रिस्क नहीं है। लेकिन जैसे ही बाहर गया, इस रिले को पता चल गया जनरेटर के अंदर कुछ खेल हो चुका है। तुरंत अगर जनरेटर को ट्रिप ना कराऊं तो जनरेटर परमानेंटली बैठ जाएगा। Now ए डेज मैक्सिमम जगह पे तो ये न्यूमेरिकल रिले यूज हो रहा है। इसका अंडरस्टैंडिंग तो बहुत ही आसान है, लेकिन ये जो कर्व है इसका शेप ऐसा क्यों है, ये सब विजुअलाइज करने के लिए इलेक्ट्रोमैकेनिकल वाला कॉन्सेप्ट समझने से थोड़ा आसानी रहता है। सो कॉन्सेप्ट एक फेज के लिए समझ में आ गया, अब तुम तीनों फेज के लिए सेम कॉन्सेप्ट लगाओ। So I hope you have understand the working of differential protection. कब differential protection एक्ट करेगा कब नहीं करेगा, सब कुछ समझ चुके हो। अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल मैं तुम लोगों से पूछूंगा, अगर प्रोटेक्शन लॉजिक्स वॉजिक्स में तुमको इंटरेस्ट है तो इसका आंसर सोचना। देखो मैंने क्या बताया था, जनरेटर डिफरेंशियल रिले ऑपरेट करना चाहिए जब इंटरनल फॉल्ट हो। तो ये स्टेटर अर्थ फॉल्ट जो है, स्टेटर अर्थ फॉल्ट को अलग से प्रोटेक्शन देने का क्या जरूरत है, जबकि स्टेटर अर्थ फॉल्ट तो एक इंटरनल फॉल्ट ही है। क्या ये एज ए बैकअप प्रोटेक्शन काम करता है? कमेंट सेक्शन में बताओ, अगर स्टेटर अर्थ फॉल्ट होता है तो जनरेटर डिफरेंशियल रिले एक्ट करेगा कि नहीं। So that's all for now.